हेलो फ्रेंड्स, आप लोगों का इस नई वीडियो में स्वागत है। आज के हम अपनी इस नई वीडियो में एक नया टॉपिक स्टार्ट करने वाले हैं और उस टॉपिक का नाम है डिस्काउंट, राइट। यानी इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं trade discount, cash discount के बारे में और साथ ही साथ हम ALLOWANCE के बारे में भी समझेंगे। बेसिकली journal entry के हिसाब से देखा जाए तो ये पॉइंट जो है, यानी ये जो टॉपिक है हमारा डिस्काउंट का, ये सबसे आईएमपी टॉपिक माना जाता है। रीजन ये है कि बच्चों को इसमें अक्सर कंफ्यूजन होता है, तो वही सारे कंफ्यूजन को दूर करने के लिए आज मैं लेकर आया हूँ ये टॉपिक, राइट। अगर आपको डिस्काउंट के बारे में डिटेल में एक्सप्लेनेशन देखना है, डिटेल में समझना है, ओके, बहुत सारी जानकारी चाहिए इसके बारे में, तो आप लोग मेरा वीडियो जरूर देखें टर्मिनोलॉजी वाला। टर्मिनोलॉजी में मैंने एक्सप्लेन किया है डिस्काउंट के बारे में, जिसमें ट्रेड और cash discount के बारे में डिटेल एक्सप्लेनेशन है। आज यहाँ हमारा मेन टारगेट होगा कि इनके बारे में समझना, थोड़ा बहुत डिटेल होना जरूरी है, इसलिए एक्सप्लेन करूंगा और साथ ही साथ प्रैक्टिकल क्वेश्चंस देखना, राइट। तो अगर आप लोगों को वीडियो अच्छा लगे, समझ में आए, पसंद आए, तो वीडियो को लाइक करना ना भूले, अपने फ्रेंड्स के साथ जरूर शेयर करें। और अगर आप हमारे चैनल पे पहले से ही हैं तो बहुत अच्छी बात है, थैंक यू। और अगर पहली बार है तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूले, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं हमारा टॉपिक और हम समझते हैं सबसे पहले डिस्काउंट के बारे में। तो यहाँ पे मैंने एक छोटा सा चार्ट एक्सप्लेन किया हुआ है, मैंने यहाँ पे कुछ चीजें बताई हैं डिस्काउंट, राइट। तो ये सारी चीजें बताने से पहले वही हमारा रूल जो है वो उसको याद कर लेते हैं। रूल हमारा क्या कहता है कि हमें डेबिट करना है एक और हमें क्रेडिट करना है, राइट। तो हम रूल पे फोकस करते हैं, ये तो ड्राइंग बन गया, वेट वेट, हम क्या करते हैं अपने रूल पे फोकस करते हैं। रूल हमारा कहता है एक डेबिट होगा और एक चीज क्रेडिट होगा। डेबिट में क्या आएगा, हम याद रखते हैं पी एन आर, आपको याद होगा मैंने पी एन आर बताया था, हमारा जो ट्रेन का नंबर होता है पी एन आर। पी का मतलब यहाँ पे पर्सनल है, एन का मतलब नॉमिनल, आर का मतलब रियल। पर्सनल में हमने क्या लिखा था, हमने यहाँ पे लिखा था रिसीवर, यहाँ पे लिखा था गिवर। नॉमिनल में मैंने यहाँ पे लिखा था एक्सपेंस या तो लॉस, और यहाँ पे आ जाएगा इनकम, ठीक है, या तो गेन। और साथ ही साथ हम बात करते हैं अगर हम रियल अकाउंट की, रियल अकाउंट में हमने पढ़ा था यहाँ पे जो भी चीजें कम सीन होती हैं वो हमें डेबिट करना है और जो भी चीजें गोज आउट है वो हमें क्रेडिट करना है। ये हमारा रूल होता है। अब इसको और अच्छे से अगर याद रखना चाहो तो पर्सनल का मतलब यहाँ पे व्यक्तियों से रिलेटेड कर सकते हो कि अगर कोई पर्सन आपके बिजनेस से कुछ रिसीव कर रहा है तो डेबिट करो, कुछ दे रहा है तो क्रेडिट करो, राइट। और यहाँ पे नॉमिनल की बात करें तो हम यहाँ पे सेवाओं से बात करते हैं, क्योंकि हम यहाँ पे बेसिकली हम लोगों से सेवाएं लेते हैं। कैसे, जैसे हम एम्प्लॉय है, हमारा कोई काम करता है तो उसको हम सैलरी पे करते हैं, कोई वर्कर है कुछ काम करता है, राइट। अलग अलग लोग कुछ ना कुछ समय हमें कुछ ना कुछ बेनिफिट्स देते हैं, तो वो एक तरह की सेवाएं दे रहे हैं। और हम बात करते हैं रियल की, तो रियल में आते हैं वस्तुएं यानी कि गुड्स और एसेट्स। तो ये हमारा रूल से रिलेटेड टॉपिक है, राइट। अभी हम बढ़ते हैं आगे डिस्काउंट के बारे में समझते हैं, ठीक है। ये बताना इसलिए जरूरी है ताकि आप लोगों को journal entry में कोई भी तकलीफ ना हो। अब बढ़ते हैं हम अपने टॉपिक की तरफ यानी डिस्काउंट की तरफ। तो डिस्काउंट की तरफ जैसे हम आगे बढ़ते हैं तो यहाँ पे मैंने दिख, आपको दिख रहा होगा कि डिस्काउंट दो तरह के होते हैं, एक होता है trade discount और एक होता है cash discount, ठीक है।
एक होता है आपका trade discount और आपका दूसरा होता है cash discount, राइट। तो डिस्काउंट को मैंने दो पार्ट्स में डिवाइड किया। सबसे पहले हम समझते हैं trade discount क्या होता है। देखो होता क्या है बिजनेस में, जब हम भी परचेस या सेल का काम करते हैं तो उसमें हम अब, हमें कभी-कभी कस्टमर्स को लालच देने के लिए चीज़ों को कम करके दिखाना पड़ता है, राइट। या जब आते हैं तो हम बोलते हैं हम आपको दस परसेंट डिस्काउंट दे देंगे। दस परसेंट डिस्काउंट देने का मतलब ये होता है बेसिकली वो जो कैलकुलेशन हम करके बोलेंगे, मतलब बताएंगे उनको, वो हमारा कैटलॉग प्राइस होता है। कैटलॉग प्राइस या यूं कहूँ मैं, ये हमारा प्रिंटेड प्राइस होता है। कौन सा प्राइस होता है? ये हमारा प्रिंटेड प्राइस होता है। यानी वो जो स्टिकर्स होते हैं ना, उस पे जो वैल्यूज लिखी होती हैं, हम उस पे कैलकुलेशन करके माइनस करके दिखाते हैं, राइट। अब सवाल ये है सर ये सारे डिस्काउंट हम देते क्यों हैं? तो ये डिस्काउंट हम देते हैं ताकि हमारा जो सेल है वो क्या हो जाए, इंक्रीज हो जाए। दैट्स वाई यहाँ पे मैंने लिखा हुआ है टू इंक्रीज आवर सेल्स। और एक चीज और याद रखना है trade discount के बारे में, क्या कि इसकी कभी भी एंट्री नहीं होती है, it is not recorded in the books, right. क्यों रिकॉर्ड नहीं करना है? क्योंकि देखो अगर आप परचेस कर रहे हो तो परचेस कर रहे हो तो आपके लिए कोई बेनिफिट नहीं है, अगर आप सेल कर रहे हो तो आपके लिए ये कोई इनकम नहीं है, आई मीन आपके लिए कोई लॉस नहीं है। अब ध्यान से समझो, बेसिकली ये जो होता है ये हम करते हैं हमारा सेल को इंक्रीज करने के लिए, ये हमारा मेन टारगेट है। बात करें अगर हम cash discount की, तो cash discount है ये वो नेट अमाउंट पे कैलकुलेट करते हैं। नेट अमाउंट का मतलब जो पैसे हम रिसीव करने वाले हैं उस पे, राइट। यानी कि यूं कहूं कि ये जो वैल्यू है हम यहाँ पे जो कैलकुलेशन करते हैं ये हमारी प्रिंटेड प्राइस पे करते हैं। तो प्रिंटेड प्राइस पे कैलकुलेशन करने के बाद जो वैल्यू आती है वही वैल्यू हम रिसीव करने वाले होंगे। यानी हमने यहाँ कैलकुलेशन किया होगा ट्रेड का, फिर हम कुछ पैसे रिसीव करेंगे एक्चुअली में, वो हमारी हो जाती है रिसीव वैल्यू, जिसको हम नेट वैल्यू बोलते हैं। अब उसके बाद अगर हम कोई डिस्काउंट अलाउ करते हैं तो वो हमारा आता है cash discount. अब सवाल ये है सर कि cash discount हम अलाउ क्यों करते हैं? क्वेश्चन मार्क है कि सर ये अलाउ क्यों करते हैं, जिससे हमारा जो पेमेंट है वो जल्दी मिल जाए, यानी टू रिसीव अर्ली पेमेंट्स। अगर आपने सेल किया है तो आप चाहते हैं कि आपका पेमेंट जल्दी मिल जाए, अगर आपने परचेस किया है तो सामने वाला आपको अलाउ करेगा, चाहेगा कि आप उसकी जल्दी पेमेंट कर दो, ओके। और जब यहाँ पे हम डिस्काउंट अलाउ करते हैं या डिस्काउंट रिसीव करते हैं, ये दोनों ही सूरत में हमें रिकॉर्डेड इन द बुक्स, यानी बुक्स में हमें रिकॉर्ड करना होता है। तो जो आपके लिए मेन चीजें हैं जो आपको याद रखनी है वो ये है कि it is not recorded in the books and trade discount is recorded in the books, right. और it is calculated on the printed price and it is calculated on the net price. Basically जो trade discount की होती है उसकी एंट्री नहीं करते हैं, क्योंकि आपने जब परचेस किया है तो परचेस के बाद अगर कोई डिस्काउंट अलाउ होता है तो ही एंट्री करते हैं। परचेस से पहले कोई डिस्काउंट अलाउ होता है उसकी हमारी एंट्री नहीं होती। परचेस से पहले मतलब उसकी जो एक्चुअल वैल्यू है आपके लिए, ठीक है, जैसे पांच हजार का दुकान में स्टिकर ला के रखा हुआ है, अब उसमें आके बोलते हैं भैया हम आपको पैंतालीस सौ में दे देंगे, तो आपके लिए वैल्यू कितनी में पड़ी, पैंतालीस सौ में, आपके लिए वो पांच सौ की कोई मायने नहीं रखता, ठीक है। फिर पैंतालीस सौ के बाद में भी अगर कुछ रुपए छोड़ते हैं तो वो आपके लिए cash discount होगा, राइट। तो ये है बेसिक जनरल इन्फॉर्मेशन। अब बात करते हैं थोड़ा एंट्रीज की, ठीक है। तो अगर हम बात करते हैं एंट्रीज की, तो यहाँ पे भी मैंने एक छोटा सा चार्ट एक्सप्लेन किया हुआ है। याद ये रखना है कि बिजनेस में दो ही तरह के ट्रांजेक्शन करते हैं हम, एक तो या हम परचेस करते हैं या तो एक हम सेल करते हैं, यानी दो ही चीज करते हैं, या तो परचेस करेंगे या तो सेल करेंगे। अगर हम परचेस करते हैं तो परचेस करने का मतलब ये हुआ कि हमें पैसे हम पे करेंगे, और अगर हम सेल करते हैं तो इसका मतलब ये हुआ कि पैसे हम रिसीव करेंगे। अब ध्यान से समझो, परचेस में हम क्या करते हैं, पैसे पे करते हैं, और सेल में हम रिसीव करते हैं। अब समझो कि अगर हमें परचेस किया है तो अगर हम डिस्काउंट कैलकुलेट करते हैं तब क्या होगा, और अगर हमने सेल किया है तो हम डिस्काउंट कैलकुलेट करते हैं तो क्या होगा। याद रखना कि जब परचेस की बात आती है और परचेस में जब हम डिस्काउंट कैलकुलेट करते हैं तो उसको हम बोलते हैं डिस्काउंट रिसीव्ड। इसका मतलब ये हुआ कि आपने डिस्काउंट रिसीव किया है। अगर आपने डिस्काउंट रिसीव किया है तो बेसिकली ये आपके लिए बन गया इनकम, और इनकम जो है वो हमेशा क्या होता है, क्रेडिट होता है। यानी कि डिस्काउंट अलाउड जो होगा, सॉरी सॉरी सॉरी, जो डिस्काउंट रिसीव्ड होगा वो क्या हो जाएगा आपका, क्रेडिट हो जाएगा, राइट। और बात करते हैं सेल की, तो सेल की जब बात करते हैं तो वहां पे अगर हम डिस्काउंट कैलकुलेशन होता है, इसका मतलब ये हुआ कि हमने डिस्काउंट दिया है, यानी हमने अलाउ किया है, और अगर हमने डिस्काउंट अलाउ किया है तो बेसिकली वो हमारे लिए एक्सपेंस है, और एक्सपेंस है इसका मतलब ये हमें डेबिट करना है। बात समझ में आया? तो याद रखना कि परचेस से रिलेटेड जो डिस्काउंट होगा उसको क्रेडिट करना होता है, और जो सेल से रिलेटेड डिस्काउंट होगा उसको हमें डेबिट करना होता है। इसको और समझाने के लिए मैं आपको एक एंट्री करके भी दिखाता हूँ तो ज्यादा समझ में आएगा। सबसे पहले मैं परचेस की एंट्री लिखता हूँ कि हम जब परचेस करते हैं तो एंट्री क्या लिखते हैं। तो जब हम परचेस करते हैं तो नॉर्मल एंट्री हमने पढ़ा है, इसके पहले की वीडियो में मैंने एक्सप्लेन किया है परचेस और सेल से रिलेटेड डिटेल में, राइट। तो वहां पे अगर देख सकते हैं, अगर आपको इसके बारे में ना पता हो यहाँ पे, क्योंकि मैं डायरेक्टली journal entry बताने वाला हूँ। तो यहाँ पे देखो, जब हम परचेस करते हैं तो एंट्री क्या होता है, हम लिखते हैं परचेस अकाउंट डेबिट। हम क्या लिखते हैं, परचेस अकाउंट डेबिट, और साथ में यहाँ पे हम या तो नाम लिखते हैं, तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ टू नेम या टू अमाउंट, यानी जो हमने पेमेंट किया, तो यहाँ पे मैं कैश लिख देता हूँ, राइट। अगर हमने यहाँ पे अगर पेमेंट कर दिया तो हम कैश लिखेंगे, नहीं है तो नाम लिखते हैं। अब ध्यान से समझो कि हमने परचेस अकाउंट डेबिट किया है, ओके, हम पेमेंट कर रहे हैं, तो ये जो डिस्काउंट हमने रिसीव किया है बेसिकली इस पेमेंट का ही पार्ट है। तो अगर ये पेमेंट क्रेडिट हो रहा है तो ये डिस्काउंट भी क्या होगा, क्रेडिट होगा। ऐसे भी याद रख सकते हो कि जब हम परचेस करते हैं तो पैसे हमें देने पड़ते हैं, और जहां हम पैसे दे रहे हैं एक्चुअली ये डिस्काउंट तो उसी का पार्ट है ना, तो जहां हम पैसे दे रहे हैं तो ये उसी के साथ आएगा, बस अंतर इतना है हमें डिफरेंट करके दिखाना पड़ेगा, यानी डिफरेंट एंट्री करनी पड़ेगी, पेमेंट की अलग और डिस्काउंट रिसीव की अलग। तो इसी वजह से डिस्काउंट रिसीव हमारे लिए इनकम होने की वजह से क्रेडिट होता है, और ये भी कनेक्ट करके याद रख सकते हो कि पेमेंट के साथ आएगा। और सेम उसी तरह से हम बात करते हैं सेल की, तो सेल की journal entry जो होती है, नॉर्मल एंट्री जो हमें पता है बेसिक एंट्री, तो उसकी एंट्री क्या होती है, जब हम सेल करते हैं तो यहाँ पे किसी का नाम होगा वो डेबिट कर दोगे, जिसको हम बोलते हैं डेटर्स, राइट, या तो आपने पैसे रिसीव किया होगा, ओके, टू सेल।
अब ध्यान से समझो, ये तो सेल अकाउंट क्रेडिट हुआ तो इसमें तो कोई डाउट नहीं, तो इसको मैं कट करके इग्नोर करता हूँ। हम बात करते हैं डेबिट की। तो देखो जहां हम पैसे रिसीव करने वाले हैं तो उसी में हमने डिस्काउंट अलाउ किया, क्योंकि हम पैसे क्या करने वाले हैं, रिसीव करने वाले हैं। तो यहाँ हम अगर पैसे रिसीव करने वाले हैं और यहीं पे हमने डिस्काउंट अलाउ किया है तो इसका मतलब ये एक्सपेंस हुआ, मतलब ये हुआ कि ये एक्चुअली इसी कैश का पार्ट है, और जब ये इसी कैश का पार्ट है तो इसी के साथ आएगा, तो यहाँ पे ही लिखना पड़ेगा। और जब यहाँ पे लिखोगे तो जब इसी का पार्ट है तो ये तो डेबिट ही होना है, राइट। अगर ये डेबिट हो रहा है तो ये भी डेबिट ही होगा। बात समझ में आया? तो इस तरह से याद रख सकते हो कि परचेस में हम क्या करते हैं, पेमेंट करते हैं, और पेमेंट जाता है दैट इज गोज आउट, और हमने पढ़ा है गोज आउट मतलब क्रेडिट होता है, और ये जो हमने डिस्काउंट रिसीव करने वाले हैं ये इसी का पार्ट है, इसलिए इसको भी उसके साथ में क्रेडिट करना होता है। और सेम वे तुम सेल का भी याद रख सकते हो, ठीक है। ये तो था जनरल इन्फॉर्मेशन, इससे आपको journal entries करने में बहुत ही आसानी हो जाएंगी। इस चीज को याद रखना तो थोड़ा आसान हो जाएगा एंट्री करना, ठीक है। ये हमारा था बेसिक इन्फॉर्मेशन। अब बात करते हैं हम क्वेश्चंस की। तो यहाँ पे मैंने कुछ क्वेश्चंस एक्सप्लेन किए हैं, यहाँ पे मैंने लगभग दस ग्यारह क्वेश्चंस लिए हैं और हर क्वेश्चन में कुछ ना कुछ समझने जैसा है, इसलिए एक भी क्वेश्चन मिस नहीं करना। फास्ट फॉरवर्ड में देखना चाहो तो देख सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, राइट। अगर आपको आता है तो अच्छी बात है, रिवाइज हो जाएगा, और नहीं आता तो प्लीज स्लो मोशन में ही देखना, भागने की कोशिश नहीं करना। एंटर्स देख लो, वन टाइम लर्निंग है, एक बार देख लो समझ में आ जाएगा। ओके, तो स्टार्ट करते हैं हम। तो याद रखना कि बेसिक एंट्री पे ही मेरा फोकस होगा, मैं बेसिक के हिसाब से एक्सप्लेन करूंगा, जैसे वहां पे मैंने बेसिक के हिसाब से एक्सप्लेन किया। तो सबसे पहले यहाँ पे फर्स्ट क्वेश्चन है जो, वो क्या है कि goods of ten thousand purchase at ten percent trade discount from Taruna traders. अब यहाँ पे ध्यान से समझो कि गुड्स की जो वैल्यू थी वो कितनी थी, टेन थी, पर हमने परचेस किया है trade discount के साथ। अब ध्यान से समझो, याद होगा मैंने कहा था कि जो भी गुड्स की वैल्यू होती है, यानी जो प्रिंटेड प्राइस होता है, और उस पर हम trade discount कैलकुलेट करते हैं, उसके बाद हम परचेस करते हैं, राइट। तो जब हम परचेस करें तो हमारे के लिए कितने का हो गया ये नाइन थाउजेंड का। कैसे हुआ, तो देखो टेन थाउजेंड का वैल्यू था, लेकिन उस पर हमें टेन परसेंट डिस्काउंट मिल गया, यानी trade discount. तो ये एक्चुअल में कितना आ गया यहाँ पे वन थाउजेंड। अब टेन थाउजेंड में से वन थाउजेंड जब बिल में से माइनस हो जाएगा तो ये एक्चुअली में बचेगा कितना, सिर्फ नाइन थाउजेंड का ही बचेगा, यानी यहाँ पे टीडी कट हो गया, यानी कैश सॉरी trade discount, और यही हमें एक्चुअल में पे करना है, हमें इससे कोई लेना देना नहीं है। बात समझे ना ही इससे हमें कोई लेना देना है, हमारे लिए तो मेन यही वैल्यू है, हम दुनिया को तो यही बताएंगे भाई नौ हजार का ही है। बात समझ समझ में आया? तो हम परचेस कर दे तो परचेस की नॉर्मल एंट्री क्या होती है, जब हम परचेस करते हैं तो मैंने बताया था नॉर्मल एंट्री होती है परचेस अकाउंट डेबिट, राइट। और हमने परचेस किया तो हमें पेमेंट करना होगा, राइट। हम जब हम पेमेंट करते हैं तो तुम्हें पता है कैश गोज आउट होता है, रूल्स हमारा अभी देखा था हम लोगों ने, जब कैश गोज आउट हो रहा है तो क्रेडिट करना चाहिए, लेकिन यहाँ पे हमने पेमेंट किया ही नहीं है। कैसे पता चला? क्योंकि यहाँ पे नाम दिया हुआ है तरुणा का, और जब नाम दिया है तो याद होगा मैंने कहा था जब पर्सन्स आए तो देखो ये रिसीवर है या गिवर है, तो Taruna is basically benefit giver है, ये बिजनेस को कुछ दे रही है, और जब ये दे रही है तो इसका नाम क्या हो जाएगा, क्रेडिट हो जाएगा। तो यहाँ पे लिखेंगे तरुणा ट्रेडर्स अकाउंट क्रेडिट, और अमाउंट कितना लिखोगे, नाइन थाउजेंड और नाइन थाउजेंड। तो इस तरह से ये हमारी हो जाएगी पहली एंट्री। आई होप कि ये आपको समझ में आ गया होगा। अब इसी के साथ बढ़ते हैं हम दूसरे क्वेश्चन पे। तो दूसरा क्वेश्चन है हमारा, यानी दूसरा पॉइंट है कि goods of seven thousand sold to Gandhi brothers on cash at five percent trade discount. अब देखो ये कैश में सेल किया, यहाँ पे वर्ड आ गया है कैश में, यानी गांधी ब्रदर्स को तो भूल जाओ, हमें याद रखने की जरूरत ही नहीं है, राइट। और यहाँ पे लिखा हुआ फाइव परसेंट trade discount, तो मैंने कहा था पहले कैलकुलेशन कर लेते हैं। कैलकुलेशन में हम ये दिखाएंगे कि सेवन थाउजेंड की वैल्यू है, लेकिन हमें फाइव परसेंट डिस्काउंट मिल जाता है। यहाँ पे सेवन थाउजेंड का फाइव परसेंट कैलकुलेशन करते हो तो ये कितना हो जाएगा, सेवन थाउजेंड का फाइव हंड्रेड हो जाएगा, यानी सात पच्चीस पैंतीस, यानी थ्री फाइव डबल जीरो हो जाएगा, राइट, तीन हजार पाँच सौ रुपये हो जाएगा। अब इसको जब माइनस करोगे तो यहाँ पे कैसे लिखोगे, सॉरी तीन हजार पाँच सौ नहीं, एक्चुअली ये तीन सौ पचास रुपये होगा, राइट। यहाँ पे कितना होगा ये तीन सौ पचास रुपये, मैंने एक जीरो ज्यादा लिख दिया था, तो ये हो जाएगा तीन सौ पचास रुपये। तो यहाँ पे जो बिल बनेगा वो ऐसे बनेगा कि सेवन थाउजेंड था, लेकिन आपको भैया पेमेंट कितना करना है, सिर्फ छः छः पाँच और जीरो, यानी यही हमें एक्चुअल देखना है। और ये हो जाएगा आपका टीडी, जिसकी एंट्री हमें नहीं करनी है, और इस वैल्यू से तो हमें कोई लेना देना ही नहीं है। अब बात करते हैं सेल की। तो जब सेल होता है तो सेल की journal entry क्या होती है नॉर्मली, जब हम सेल करते हैं तो हमें लिखना होता है टू सेल अकाउंट क्रेडिट। जो मुझे आता है मैं पहले वही लिखूंगा, तो टू सेल अकाउंट क्रेडिट। अब बात करते हैं डेबिट में क्या लिखना है, तो यहाँ पे कैश में वर्ड क्लियर लिख दिया कि ये पेमेंट जो हुआ है कैश में हो चुका है, तो गांधी ब्रदर्स को कैंसिल कर दिया है और कैश अनाम आया। अब देखो अगर हमने सेल किया तो कैश हमारे पास आएगा, दैट इज, अ, जो हमारा एसेट्स है वो कम सिन होगा, यानी चीजें जो है हमारे पास आएंगी। तो कम सिन के रूल के अकॉर्डिंग जो हमने रूल पढ़ा है कि रियल का रूल क्या होता है, when anything comes in your business that will be debit. तो एज पर दैट रूल यहाँ पे हो जाएगा कैश अकाउंट डेबिट, और अमाउंट कितना लिखोगे यहाँ पे सिक्स सिक्स फाइव जीरो, यहाँ पे भी कितना हो जाएगा सिक्स सिक्स फाइव जीरो। ये था हमारा दूसरा ट्रांजेक्शन। आई होप कि ये समझ में आ गया होगा। ये दो ट्रांजेक्शन था सिर्फ और सिर्फ रिवाइज करवाने के लिए दिमाग में कि परचेस और सेल की एंट्री कैसे करते हैं। अब असली कहानी शुरू होगी, थोड़ा थोड़ा ही रहा। असली कहानी ये है कि goods of twelve thousand purchase from Mangaldas at ten percent trade discount and five percent cash discount, payment is made in cash. देखो ये क्या है, ये मेड इन कैश है, मतलब तुमने जो पेमेंट है वो कर दिया है। तो याद रखना कि पहले तो देख लो क्या किया है हमने, हमने यहाँ पे परचेस किया है, राइट। हमने क्या किया है, परचेस किया। तो याद होगा मैंने परचेस के लिए नॉर्मल एंट्री क्या बोला था, हम लिखते हैं परचेस अकाउंट डेबिट। एक चीज मुझे आता है normal entry purchase account debit, okay. अभी मैं बाकी कुछ नहीं लिखूंगा, एक तो ऐसे ही मैंने लिख के दिखा दिया। हम सबसे पहले कैलकुलेशन पार्ट पे जाते हैं कि गुड्स की वैल्यू कितनी थी, ट्वेल्व थाउजेंड, उसमें से टेन परसेंट टीडी मिला था, trade discount. तो यहाँ पे टेन परसेंट कैलकुलेट करता हूँ तो ये हो जाएगा ट्वेल्व हंड्रेड। अब ध्यान से समझो, हमारे पास जो गुड्स उन्होंने दिखाया था उसकी बिलिंग प्राइस, मतलब जो उसका प्रिंटेड प्राइस था वो था 12,000, लेकिन उन्होंने जो 1200 का हमें टीडी दिया यानी trade discount दिया, उसके बाद हमारे लिए जो गुड्स की वैल्यू बची थी यानी बनी थी वो हो गई थी 10,800। यानी जो हमने परचेस किया वो एक्चुअली में हमने कितने का परचेस किया है, 10,800 रुपए का परचेस किया है। अब देखो परचेस किया तो हम पेमेंट करेंगे, या राइट, हम क्या करने वाले, पेमेंट करने वाले, हमने जब परचेस किया है और यहाँ पे क्वेश्चन में लिख दिया कि हमने पेमेंट कर दिया है, और अगर हम पेमेंट करने वाले it means cash भी गोज आउट, और गोज आउट के अकॉर्डिंग यहाँ पे टू कैश अकाउंट क्रेडिट हो जाएगा। क्या हो जाएगा, टू कैश अकाउंट क्रेडिट। और मैंने कहा था अगर आप पेमेंट करने वाले हो, देखो हमने पेमेंट किया तो उसके बदले हमें डिस्काउंट मिला। अब ध्यान से समझो, वो जो डिस्काउंट है वो इसी पेमेंट का पार्ट है और ये पेमेंट भी क्रेडिट हुआ है तो डिस्काउंट भी क्या होगा, क्रेडिट होगा। तो यहाँ पे मैं लिख दूंगा to discount account credit, right, क्या हो जाएगा, टू डिस्काउंट अकाउंट क्रेडिट। देखो याद रखना कितना आसान हो गया कि पेमेंट जहां पे वहां पे डिस्काउंट, सिंपल याद रख लो, पेमेंट जहां पे वहां पे डिस्काउंट, या यूं रखो कि जहां पे अमाउंट वहां पे डिस्काउंट। अमाउंट का मतलब पैसे, कैश की बात कर रहे हैं, राइट। और भी मैंने तरीका बताया कि डिस्काउंट रिसीव कर रहे हो, परचेस किया तो तुम डिस्काउंट रिसीव करोगे, तो उस हिसाब से जो रिसीव करते हैं वो हमारे लिए इनकम है, तो इनकम ऑलवेज क्रेडिट होता है as per the nominal rule कि इनकम ऑलवेज क्रेडिट होता है, राइट। तो चाहे जैसे याद करना चाहो याद कर सकते, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। अब बात करते हैं अमाउंट कैसे लिखोगे, तो देखो हमने पेमेंट कैसे किया, 5% cash discount माइनस करने के बाद, तो 10,800 तो वैल्यू बची थी जो हमारे पास है, जो हमने परचेस किया था। अब ध्यान से देखो कि इस 10,800 की 5% कैलकुलेशन करते हैं तो कितना आएगा, 10,800 का 5% कैलकुलेशन करोगे तो ये हो जाएगा 540 रुपीज। कितना हो जाएगा ये, 540। ओके, कैलसी में एक बार कैलकुलेशन कर लेना अच्छे से ताकि तुम्हें डाउट ना रहे। तो 10,800 इंटू 5% करोगे तो 540 आ जाएगा। अब यहाँ पे 10,800 में से 540 माइनस कर देना, क्या करना, 540 माइनस कर देना। तो जब 540 माइनस कर दोगे तो यहाँ पे हो जाएगा 10,800 minus 540, that will be 10,260। Okay, तो ये हमने क्या किया है, एक्चुअल में हमने पेमेंट किया है। अब ध्यान से समझो, ये पेमेंट हमने एक्चुअल में किया हुआ है और ये हमने cash discount रिसीव किया यानी सी डी। ओके, तो जो हमने पेमेंट किया है वो जाएगा कैश में और जो हमने डिस्काउंट रिसीव किया वो जाएगा आपका डिस्काउंट में। तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ 10,260 और यहाँ पे मैं लिख देता हूँ 540। तो ये थी हमारी journal entry परचेस की और उससे रिलेटेड डिस्काउंट की। आई होप कि ये आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। अगर समझ में आ गया है तो वीडियो को लाइक जरूर करना। ओके, तो बढ़ते हैं हम अपने नेक्स्ट एंट्री पे। ओके, तो स्टार्ट करते हैं हमारा नेक्स्ट, हमारा क्वेश्चन क्या है पहले उसको समझते हैं। ओके, तो हमारा देखो नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या लिखा हुआ है, goods of rupees eleven thousand sold to Virat. Okay, ये मैं विराट कर देता हूँ, विराल नहीं, Virat, ten percent trade discount and five percent cash discount, payment is received in cash, right. Question में क्या लिखा कि हमने सेल किया है, किसको सेल किया है, विराट को, बट सारे पैसे हमें मिल गए। अगर हमें पैसे मिल गए हैं तो हमें टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, बस हमारा कैलकुलेशन जो है, आई मीन, आई मीन जो हमारी journal entry उस पर फोकस करना, साथ में उसके कैलकुलेशन पे, बाकी सारा काम तो हो ही चुका है इसमें। तो देखो अब जब हम बात करते हैं सेल की, तो सेल में तो तुम्हें पता है एक एंट्री हो जाएगी यहाँ पे, सेल अकाउंट क्रेडिट, राइट, एक एंट्री ये हो जाएगी। और तुम्हें ये बात पता है कि जब हमने सेल किया है और हमने पैसे रिसीव कर लिए हैं, जब हमें पैसे मिल गए हैं तो तुम्हें पता है कैश तुम्हारे पास आने वाला है, that is you are going to receive cash, यानी कैश कम्स इन बिजनेस। और जब आपके बिजनेस में पैसे आएंगे, इस इट मीन्स कि कैश अकाउंट डेबिट हो जाएगा, राइट। और याद होगा मैंने कहा था अभी कुछ देर पहले ही मैंने कहा कि जब हम पैसे रिसीव करने वाले हैं और उस पर अगर हम डिस्काउंट देते हैं तो इसका मतलब हमारा एक्सपेंस हुआ, याद है? तो मैंने कहा था कि एक्सपेंस हुआ तो इसका मतलब साथ में इसके आ जाएगा डिस्काउंट, यानी यहाँ पे आ जाएगा डिस्काउंट अकाउंट डेबिट। या तो मैंने ये भी कहा था, याद हो अगर, कि जहां पे कैश होगा उसी के साथ डिस्काउंट होगा। अभी ये वाले पॉइंट में ही मैंने बताया कि जहां पे कैश होगा वहीं पे डिस्काउंट आएगा, राइट। तो यहाँ पे कैश कहाँ पे डेबिट में है तो डिस्काउंट भी कहाँ पे आएगा, डेबिट में आएगा। और ऐसे भी याद रख सकते हो कि जब तुम सेल करते हो, सेल में तुम्हें डिस्काउंट अलाउ करना पड़ता है, अलाउ करोगे तो तुम्हारे लिए एक्सपेंस हो जाएगा, ओके। तो ये तो हमारा journal entry हो गया। देखो journal entry करना पहले जरूरी है, कैलकुलेशन तो हम सीख लेंगे। कैलकुलेशन एक्चुअली क्या है कि हमें धीरे धीरे सीखना पड़ेगा। एंट्री आसान है, एंट्री एक बार खत्म कर लो, एक टारगेट देखो एंट्री अभी आ गया कि नहीं, ये दोनों मैंने, आई मीन ये दोनों में मैंने एकदम क्लियर एक्सप्लेन कर दिया। अब हम थोड़ा कैलकुलेशन पे फोकस करेंगे। तो कैलकुलेशन देखो कैसे करना होता है। सबसे पहले जो हमारा एक अमाउंट दिया हुआ है पहले वो देख लेते हैं। अमाउंट कितना दिया हुआ है, इलेवन थाउजेंड, तो मैंने वहां पे लिख दिया है। अब इसमें टेन परसेंट टी डी देना है, तो सबसे पहले मैं यहाँ पे कैलकुलेट करूंगा टेन परसेंट टी डी। इलेवन थाउजेंड का टेन परसेंट कैलकुलेट, कैलकुलेट करता हूं तो मैं ये हो जाएगा इलेवन हंड्रेड, राइट। तो यहाँ पे जब मैं बिलिंग बनाने जाऊंगा तो यहाँ पे लिखूंगा इलेवन थाउजेंड, उसमें से मैं लिखूंगा eleven hundred that is T D, और माइनस करने के बाद ये आ जाएगा इलेवन थाउजेंड, इलेवन थाउजेंड माइनस इलेवन हंड्रेड, तो ये हो जाएगा नाइन थाउजेंड नाइन हंड्रेड। इसका मतलब ये हुआ कि एक्चुअल में जो हमें पेमेंट करना है वो नाइन थाउजेंड नाइन हंड्रेड का ही करना है, क्योंकि हमने उतने का ही हमने सेल किया है। बात सॉरी सॉरी हमें पेमेंट मिलने वाला है, आई मीन कोई हम लोग अमाउंट रिसीव करने वाले, ओके। तो यहाँ पे यही अमाउंट हम क्या करने वाले, रिसीव करने वाले, या यूं कहो एक्चुअल में हमारा सेल इतने का ही है। तो यहाँ पे जो सेल अकाउंट है वहां पे लिखोगे नाइन नाइन डबल जीरो। एक्चुअली में सेल हमारा कितना है, नाइन नाइन डबल जीरो का। अब ध्यान से समझो, उसके बाद क्वेश्चन में लिखा कि फाइव परसेंट हमने cash discount अलाउ किया। तो cash discount अलाउ किस पर करोगे, जो पैसे तुम रिसीव करने वाले हो या जो तुमने एक्चुअली में सेल किया है। तो यहाँ पे जाओगे तो नाइन नाइन डबल जीरो का फाइव परसेंट कैलकुलेट करो, तो नाइन नाइन double zero into five percent, तो ये आपका हो जाएगा nine nine double zero into five percent, तो ये हो जाएगा फोर नाइन्टी फाइव। कितना हो जाएगा ये फोर नाइन्टी फाइव। ओके, ये कितना हो गया फोर नाइन्टी फाइव। अब उसमें से यानी जो एक्चुअली में तुम अमाउंट रिसीव करने वाले थे उसमें से फोर नाइन्टी फाइव तो तुम्हें मिले ही नहीं, तो फोर नाइन्टी फाइव माइनस कर दो, तो ये हो जाएगा आपका नाइन फोर जीरो फाइव। कितना हो जाएगा नाइन फोर जीरो फाइव, यानी इतना ही अमाउंट हम लोगों ने रिसीव किया। तो ये जाएगा आपका कैश में, ये जाएगा आपका डिस्काउंट में, और सेल में तो ये मैंने बता ही दिया, यानी लास्ट के तीन ही पॉइंट हमें लिखने होंगे, राइट। तो यहाँ पे नाइन नाइन डबल जीरो और डिस्काउंट में आपका जाएगा फोर नाइन्टी फाइव और यहाँ पे जाएगा नाइन फोर जीरो फाइव। तो देखो कैलकुलेशन के साथ एंट्री कितनी आसान हो गई है, journal entry तो हमें पता चल ही गया है। ओके, तो आई होप कि ये चारों आपको एंट्री क्लियर हो गया होगा। तो इसी के साथ आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि और क्वेश्चन कैसे हैं, ट्रिकी हैं। अगर सेम है तो मैं तुम्हें दे दूंगा करने के लिए, पर मुझे पता है सेम नहीं है। क्यों सेम नहीं है देखो, goods of eight thousand purchased from Bihari brothers at ten percent trade discount and at ten percent cash discount, paid half the amount immediately by cash. Question में लिखा है paid half the amount immediately by cash. पहले देखो क्वेश्चन में हमने किया क्या है, हमने किया है परचेस। हमने क्या किया है परचेस, और हमने परचेस करने के बाद पेमेंट कितना किया है, सिर्फ हाफ पेमेंट किया। तो मैंने कहा था पहले journal entry कर लेते हैं क्योंकि वो आसान है हमारे लिए, वो कर लेते हैं, फिर जो डिफिकल्ट पोर्शन है उसको समझेंगे। तो सबसे पहले हम जब परचेस करेंगे तो उसकी एंट्री क्या होती है, तो मैंने कहा था परचेस ऑलवेज डेबिट होता है, तो परचेस अकाउंट डेबिट हो जाएगा। अमाउंट मुझे नहीं पता, मैं अमाउंट नहीं बताऊंगा अभी, अभी मैं सिर्फ एंट्री दिखा रहा हूँ। देखो हमने परचेस किया है तो तुम्हें पता है अगर तुम पेमेंट कर दिए हो तो तुम्हारे पास से कैश जा रहा है, अगर तुमने पेमेंट नहीं किया है तो पर्सन का हमें नाम लिखना पड़ता है। अब यहाँ पे जो पर्सन है वो डेबिट होगा क्रेडिट होगा कैसे पता चलेगा, तो देखो ये जो बिहारी ब्रदर्स हैं यानी जिस जिनसे हमने परचेस किया है उन्होंने हमें बेनिफिट दिया है, right, he is a benefit giver. तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ बिहारी ब्रदर्स, क्या लिखूंगा मैं, Bihari brothers to Bihari brothers account credit. और साथ ही साथ हम लोगों ने कुछ पेमेंट भी कर दिया। पेमेंट कितना किया मुझे नहीं पता, हमने लेकिन पेमेंट कर दिया है। और अगर हमने पेमेंट कर दिया तो हमें पता है वो हमारे लिए पेमेंट यानी कैश गोज आउट है, तो कैश अकाउंट क्रेडिट हो जाएगा। और साथ में अगर हमने पेमेंट किया तो हमें पता है एज पर द रूल हमें डिस्काउंट भी मिल गया होगा, और हमें डिस्काउंट मिल गया तो मैंने कहा था जहां कैश वहां पे डिस्काउंट, तो यहीं पे डिस्काउंट आ जाएगा टू डिस्काउंट अकाउंट क्रेडिट। तो ये हो गया आपका एंट्री। अब बात करते हैं कैलकुलेशन पोर्शन प्लस अमाउंट की, राइट, कि अमाउंट कैसे होगा। तो सबसे पहले यहाँ पे क्या करोगे कि यहाँ पे एट थाउजेंड का तुम टेन परसेंट कैलकुलेट कर लो, वो क्या है टी डी। एट थाउजेंड का टेन परसेंट करोगे तो यहाँ पे हो जाएगा एट डबल जीरो, राइट। अब यहाँ पे मैं जब बिल बनाने जाऊंगा तो यहाँ पे मैं लिखूंगा कि एट थाउजेंड का था टैग प्राइस, लेकिन उसमें से मैंने 800 माइनस किया और यहाँ पे हो गया 7200, यानी एक्चुअली में हमने परचेस कितने में किया, 7200 में। ये हो गया हमारा टीडी। और क्वेश्चन में कंडीशन अप्लाई है कि पेमेंट किया है लेकिन हाफ पेमेंट किया है, तो एंट्री कैसे करोगे? देखो सबसे पहले तुम्हें समझ में आना जरूरी है कि ये हाफ वाला करना क्या है। तो देखो हाफ करो ना तो अलग अलग कर दो, सबसे पहले अलग अलग करके यहाँ पे मैं लिख देता हूँ हाफ इसका, तो सेवन टू डबल जीरो का हाफ कितना होगा, थ्री सिक्स डबल जीरो, और यहाँ पे हो जाएगा थ्री सिक्स डबल जीरो। अब थोड़ा ध्यान से समझो, हाफ किया पेमेंट कर दिया है तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ इसको पेमेंट नहीं किया और ये हमने पे कर दिया है। तो जो हमने पेमेंट नहीं किया इसका मतलब अभी भी पे करना बाकी है, तो पे करना बाकी है तो यानी कि ये बिहारी ब्रदर्स के नाम से ही जाएगा, क्योंकि उसका नाम लिखोगे तभी तुम्हें पता चलेगा ना किससे परचेस किया है। तो मैं यहाँ पे बिहारी लिख देता हूँ, ओके। तो यहाँ का अमाउंट तो मुझे पता चल गया थ्री सिक्स डबल जीरो, और साथ में जो परचेस किया है उसका भी अमाउंट पता चल गया सेवन टू डबल जीरो, राइट। अब बात करते हैं ये बाकी थ्री सिक्स डबल जीरो का। अब देखो ये सेपरेट करना जरूरी क्यों था, राइट। मन में सवाल आ रहा होगा सर ये सेपरेट क्यों किया। सेपरेट करना इसलिए जरूरी था कि एज पर द रूल तुम cash discount उसी अमाउंट पे कैलकुलेट करोगे जो अमाउंट तुमने कैश में रिसीव किया हो, और जब कैश में एक्चुअल में अमाउंट रिसीव नहीं किया है तो वहां पे कोई एंट्री होगी ही नहीं। जब तुम पैसे रिसीव करोगे तब एंट्री तुम्हें लिखना है, और जब पैसे तुम रिसीव ही नहीं करोगे तो एंट्री क्यों लिखोगे, राइट। तो इस पे तो हमने रिसीव किया नहीं, इसलिए हमने इस पे कैलकुलेशन नहीं किया है, राइट। तो यहाँ पे ध्यान से देखो, ये जो थ्री सिक्स डबल जीरो हम इसी पे कैलकुलेट करेंगे। याद रखना कि जो अमाउंट, जो अमाउंट या तो तुम पे करने वाले हो या तो रिसीव करने वाले हो, बस उसी अमाउंट पे डिस्काउंट कैलकुलेट होता है। इसलिए मैंने सेपरेट करके दिखाना जरूरी हो गया था। तो मैंने क्या किया, ये जो सेवन टू डबल जीरो अमाउंट था उसको मैंने दो पार्ट्स में डिवाइड किया। एक में लिखा मैंने थ्री सिक्स डबल जीरो, यहाँ पे लिखा थ्री सिक्स डबल जीरो। अब मैं कैलकुलेशन करता हूँ डिस्काउंट का, तो यहाँ पे मैं लिखूंगा थ्री सिक्स डबल जीरो और उसका टेन परसेंट। तो ये जो थ्री सिक्स डबल जीरो का टेन परसेंट होगा ये हो जाएगा थ्री सिक्सटी, राइट। इसका मतलब ये हुआ कि हमने थ्री सिक्सटी रुपीज का डिस्काउंट जो है वो हमने रिसीव किया है। तो अब देखो जब थ्री सिक्सटी का डिस्काउंट रिसीव किया है तो यहाँ पे मैं थ्री सिक्स डबल जीरो में से वो अमाउंट माइनस कर दूंगा, तो थ्री सिक्स डबल जीरो में से थ्री सिक्सटी माइनस कर दूंगा और वही एक्चुअल में मैंने पेमेंट किया है। तो three six double zero minus three sixty, तो ये आ जाएगा थ्री टू फोर जीरो। अब ध्यान से समझो, ये जो कैलकुलेशन पार्ट है ना इसको अच्छे से नोटबुक में लिखना, तो इससे क्या होगा, बहुत आसान हो जाएगा एंट्री करना। ये जो फर्स्ट अमाउंट है ये परचेस का है, ये बिहारी ब्रदर्स का है, ये कैश का है और ये है आपका cash discount that is C D. और यहां से सीधा कॉपी पेस्ट कर देना है। फिर cash discount में कितना जाएगा थ्री सिक्सटी, और यहाँ सॉरी ये कैश है, डिस्काउंट नहीं है, यहाँ पे जाएगा 3240 और यहाँ पे जाएगा 360 और बहुत ही आसानी के साथ हमारा क्वेश्चन जो है वो सॉल्व हो गया। आई होप कि ये आपको समझ में आ गया होगा। अब इसी के साथ नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं और देखते हैं इसमें क्या है। और यहाँ पे है हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, कहाँ गया ये रहा। क्वेश्चन में लिखा हुआ है goods of 15,000 sold to Bimal at 10% trade discount and if due is paid up to 20 July 10% cash discount will be allowed. अब देखो ये थोड़ा सा ट्रिकी है। ट्रिकी मतलब ये है कि एक्चुअली में यहाँ पे क्या लिखा है, if due is paid up to 20 July, अभी तो हमने पेमेंट आप सेल किया है ना, और हमने बोला कि अगर 20 जुलाई से पहले पेमेंट मिलेगा तब हम 10% cash discount अलाउ करेंगे, यानी अभी प्रेजेंट टाइम में हमने कोई भी डिस्काउंट अलाउ नहीं किया। क्वेश्चन को रीड करना बहुत ही जरूरी होता है, ऐसे जब क्वेश्चंस आते हैं तो बहुत ही क्लियर रीड करना जरूरी होता है, नहीं तो कंफ्यूजन हो सकता है, राइट। तो हमने क्वेश्चन को रीड कर लिया, अभी हम आगे बढ़ते हैं और सीखते हैं, देखते हैं कि क्या है क्वेश्चन में। सबसे पहले हमने सेल किया है ना, तो सेल की एंट्री मैंने बताया था कि टू सेल तो एक होगा, वो तो कंफर्म है, right, to sale account credit. अब आगे क्वेश्चन में लिखा है कि bill, sorry Bimal at 10% trade discount and if due is paid up to 20 July 10% cash discount will be allowed, यानी पेमेंट अभी नहीं किया है। अगर अभी पेमेंट नहीं किया है तो तुम्हें पता है कि बिजनेस से किसी ने बेनिफिट रिसीव किया, क्योंकि हमने सेल किया तो हमारा एक डेटर्स बन गया है और डेटर्स जो होता है वो एसेट होता है। ये मैंने टर्मिनोलॉजी में एक्सप्लेन किया है आपको, राइट, कि डेटर्स हमने जिसको सेल करते हैं वो डेटर्स बनते हैं, तो डेटर्स जो है वो हमारे लिए एसेट होते हैं, तो ऐसे भी डेबिट हो जाएगा। ही इज द रिसीवर, तो रिसीवर के अकॉर्डिंग भी वो डेबिट हो जाएगा, राइट। तो यहाँ पे मैं लिखूंगा बीमल, क्या लिखूंगा, बीमल या अजय देवगन, दोनों का मतलब सेम ही है, राइट। तो यहाँ पे मैं अजय देवगन लिखने जा रहा था सच में, तो ये मैं थोड़ा सा इसको रफ कर देता हूँ और यहाँ पे मैं लिखता हूँ बीमल अकाउंट डेबिट। अब अमाउंट कैसे लिखोगे वो देखो, 15,000 का गुड्स है, कितने का गुड्स है, 15,000 का, और उस पे हमने 10% डिस्काउंट अलाउ किया, इसका मतलब ये होगा 1500 का हमने डिस्काउंट अलाउ किया है, राइट। तो 15,000 में से हमने 1500 का डिस्काउंट अलाउ किया, तो ये एक्चुअली में कितने का हमने सेल किया है, 13,500, यानी यही हमने एक्चुअल में सेल किया है। ये तो टीडी है और टीडी के तो एंट्री नहीं करते और इससे तो कोई लेना ही देना ही नहीं है, राइट। तो जितना हमने सेल किया बस वही हमें लिखना है, 13500 और यहाँ पे 1500। आई होप कि ये कैलकुलेशन आपको और एंट्री आपको समझ में आ गई होगी, राइट। तो इसी के साथ हम नेक्स्ट पे बढ़ते हैं और नेक्स्ट में देखते हैं क्या लिखा हुआ है। नेक्स्ट में लिखा हुआ है for sale of fifteenth July, right, Bimal has issued cheque for half amount which is deposited in bank. अब ध्यान से समझो, हमने कंडीशन क्या दिया था, कंडीशन दिया था कि अगर 20 जुलाई तक पेमेंट कर देगा तो भाई उसको डिस्काउंट अलाउ करेंगे। पेमेंट किया उसने, पेमेंट किया, लेकिन कैसे किया वो देखो, उसने सिर्फ हाफ का पेमेंट किया है, चीटिंग कर लिया हमारे साथ, राइट। उसने क्या किया, सिर्फ हाफ पेमेंट किया है। तो अगर हाफ पेमेंट किया है तो उसकी कैलकुलेशन कैसे करोगे, मैंने समझाया था सबसे पहले कि आपके पास अमाउंट कितना वो देखो तो one three five double zero की अमाउंट है, इतने में हमने सेल किया था। इसका हाफ करो क्योंकि हमने हाफ ही रिसीव किया है ना, तो इसका हाफ करो तो यहाँ पे हो जाएगा सिक्स सेवन फाइव जीरो। ये इस हाफ की कोई जरूरत नहीं है क्योंकि हमें सिर्फ हाफ का कैलकुलेशन करके लिख-, अ, लिखना है, क्योंकि अभी तो हाफ का ही मैटर हुआ है ना, अभी हाफ का ही ट्रांजेक्शन हुआ है, बाकी के बारे में कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है, तो उसको जैसा जहां पे है वहीं पे रहने दो। तो यहाँ पे देखो सिक्स सेवन फाइव जीरो का ट्रांजेक्शन हुआ है, लेकिन क्वेश्चन में कंडीशन है। कंडीशन ये है कि हमने उसे प्रॉमिस किया था अगर वो फिफ्टीन से पहले, सॉरी ट्वेंटी से पहले पेमेंट करेगा तो टेन परसेंट का डिस्काउंट अलाउ करेंगे। तो अब हम फंस गए। क्यों फंस गए? क्योंकि उसने जो पेमेंट है वो पहले ही कर दिया है, अठारह तारीख को ही पेमेंट कर दिया, राइट। तो अब ध्यान से समझो, अगर उसने पेमेंट पहले कर दिया तो हमें डिस्काउंट देना पड़ेगा एज पर द कंडीशन। तो डिस्काउंट जब यहाँ पे दोगे तो टेन परसेंट कैलकुलेशन करना पड़ेगा। तो यहाँ पे मैं दिखा देता हूँ, सिक्स सेवन फाइव जीरो का टेन परसेंट कैलकुलेशन करते हो तो ये हो जाएगा सिक्स सेवन फाइव। ये हमने क्या किया, डिस्काउंट का कैलकुलेशन किया। तो यहाँ पे मैं माइनस करूंगा सिक्स सेवन फाइव और जब मैं इसको माइनस करूंगा तो ये आ जाएगा six zero seven five, right. Minus करने पे कितना आ जाएगा, सिक्स जीरो सेवन फाइव। अब ध्यान से समझो, ये अमाउंट हम बीमल से रिसीव करने वाले थे। क्या ये अमाउंट हम बीमल से रिसीव करने वाले थे? ये हमने उसको cash discount दे दिया और एक्चुअल में ये हमने कैश में रिसीव किया। तो देखो कैलकुलेशन में करके मैंने पूरा क्लियर लिख दिया हुआ है कि बीमल से कितना रिसीव करना था, लेकिन एक्चुअली में उसने पहले दे दिया तो हमने डिस्काउंट अलाउ किया और हमने कितना रिसीव किया, सिक्स जीरो सेवन फाइव। अब ध्यान से समझो, हमने कैश रिसीव किया है तो एज पर द कंडीशन तुम्हें पता है हम क्या लिखते हैं यहाँ पे कैश, लेकिन यहाँ पे नाम बैंक है, इसी वजह से हम, आई मीन चेक है ना, चेक है तो बैंक है, तो यहाँ पे नाम क्या आएगा, बैंक अकाउंट डेबिट, राइट। और याद है मैंने कहा था जहां पे बैंक या कैश वहीं पे डिस्काउंट, और तुम्हें पता है ये सेल किया है तो सेल किया तो तुम्हारे लिए क्या है, लॉस है, क्योंकि तुमने डिस्काउंट अलाउ किया है और अलाउ करने पे लॉस होता है। तो ऐसे भी याद रख सकते हो या जो मैंने तरीका बताया वो भी, दोनों में से कोई भी तरीके याद रखो, तुम्हारी ही बल्ले बल्ले है। तो सिक्स जीरो सेवन फाइव और यहाँ पे हो जाएगा सिक्स सेवन फाइव। और बीमल जो है, बीमल तोमर, यहाँ पे नाम आ जाएगा बीमल, कितना, बीमल ब्रदर्स का, यहाँ पे आ जाएगा six seven five zero to Bimal account. अब यहाँ पे क्वेश्चन ये है कि मैंने सिक्स सेवन फाइव जीरो क्यों लिखा, क्योंकि एक्चुअली में मुझे बीमल से लेने थे सिक्स सेवन फाइव जीरो रुपीज, लेकिन उसने पेमेंट कितना किया सिक्स जीरो सेवन फाइव, तो वो कैश में चला गया और सिक्स सेवन फाइव वो आपका डिस्काउंट हो गया। लेकिन मैंने बीमल का अकाउंट जो क्लोज किया है वो सिक्स सेवन फाइव जीरो से ही क्लोज किया है। यहाँ पे देखो, यहाँ पे जो भी अमाउंट था यहाँ पे हमने डेबिट किया हुआ था, राइट।
वन थ्री फाइव डबल जीरो से। ओके ओके ओके, एक मिनट एक मिनट, यहाँ पे मैंने वन थ्री फाइव डबल जीरो नहीं लिखा था, वन थ्री फाइव डबल जीरो। ओके, तो यहाँ पे वन थ्री फाइव डबल जीरो से बीमल का अकाउंट डेबिट किया था। इसने जितना पेमेंट हमें कर दिया है उतने पेमेंट से हम इसका अकाउंट क्लोज कर देंगे। और इसने हमें पेमेंट कितना किया, सिक्स जीरो सेवन फाइव। सर इतना ही पेमेंट किया तो यही क्लोज करो, लेकिन नहीं भाई, ये पेमेंट इसने किया है बट हमारी कंडीशन की वजह से इसका पेमेंट माना जाएगा कि इसने सिक्स सेवन फाइव जीरो का पेमेंट तो कर दिया है, इसी वजह से इस अकाउंट को हमने यहाँ पे क्लोज कर दिया। आई होप कि आपको ये सारे रीजन के साथ आपको समझ में आ गया होगा। ठीक है, अब इसी के साथ हम नेक्स्ट पे बढ़ते हैं। तो नेक्स्ट है हमारा कि Bimal has settle the remaining balance. Okay, यानी ये भी इसी से रिलेटेड है। तो बीमल ने रिमेनिंग भी सेटल कर दिया है, तो रिमेनिंग कितना वो यहीं पे मैं दिखा देता हूँ रिमेनिंग कितना है। देखो three one three five double zero का हाफ था सिक्स सेवन फाइव जीरो, यानी बाकी का हाफ कितना होगा सिक्स फाइव जीरो, यानी ये भी पैसे उसने हमें पे कर दिया। तो जब ये भी पैसे उसने हमें पे कर दिया है, हमने अमाउंट रिसीव किया होगा, तो उसकी एंट्री क्या होती है, cash account debit to Bimal account credit, right. क्योंकि इसने ये पूरा का पूरा हमें पेमेंट कर दिया है, तो यहाँ पे सिक्स सेवन फाइव जीरो से इसका हम पूरा का पूरा अकाउंट क्या कर देंगे, क्लोज कर देंगे। और हमने कैश रिसीव किया है तो as per that rule cash when comes in business will be debited. I hope कि ये आपको समझ में आ गया होगा। अब इसी के साथ हम बढ़ते हैं नेक्स्ट ट्रांजेक्शन पे, और हमारा नेक्स्ट ट्रांजेक्शन क्या है वो देखो। नेक्स्ट ट्रांजेक्शन कहता है कि one zero two zero was due from Sunita, she paid one thousand as a final settlement. अब ध्यान से समझो, ध्यान से समझने जैसा ये है कि अभी तक जो भी क्वेश्चंस में था वहां पे लिखा था calculate ten percent discount, five percent discount, this discount, those discount, ऐसा लिखा हुआ था। पर यहाँ पे ऐसा कुछ भी नहीं लिखा हुआ है। यहाँ पे इतना लिखा है कि one zero two zero was due but payment किया वन थाउजेंड एंड सेटल कर दिया। एक्चुअली बिजनेस लाइफ में ऐसा भी होता है। इवन तुम भी कभी दुकान पे गए होगे, अगर तुमने ज्यादा परचेस किया होगा, जब बल्क में परचेस करते हैं तो कभी-कभी अगर बिल ऐसा बने कि थ्री सेवन फाइव जीरो, तो सामने वाला बोलता है कोई बात नहीं भैया सैंतीस सौ रुपये दे दो, राइट। या जैसे कभी एक सौ दस रुपये होता, नहीं एक सौ दस तो ले लेगा, सॉरी सॉरी एक सौ तीन रुपये होगा तो बोलेगा भैया सौ रुपये ही पे कर दो, तीन रुपए रहने दो, कोई बात नहीं। ऐसे कभी-कभी होता है, रियल लाइफ में भी होता है, राइट। तो ऐसे सिचुएशन में ये जो अमाउंट उसने हमें मना कर दिया देने से, यानी उसने बोला कोई बात नहीं चलेगा, तो ये जो मना किया है that will be known as a allowance. उसी को हम क्या बोलते हैं, अलाउंस बोलते हैं, राइट। एक्चुअली में ये डिस्काउंट नहीं होता है, लेकिन वो पेमेंट में जो उसने रिडक्शन किया है हम इसको अलाउंस बोलते हैं, डिस्काउंट नहीं बोलते हैं। तो अलाउंस को हम क्या बोलते हैं, that amount which is we paid less, right, that less amount is known as a allowance, right. यानी जो हमने लेस पेमेंट किया है तो वो लेस अमाउंट जो है, जो हमने कम पे किया है, उसी को हम क्या बोलते हैं, ALLOWANCE बोलते हैं, राइट। तो याद रखना, ओके, ठीक है। तो इसी के साथ हम आगे बढ़ते हैं, इसका एंट्री देखते हैं क्या होगा। 1020 was due from Sunita, she paid 1000 as a final settlement. तो 1020 was due from Sunita, Sunita से ड्यू कितना था, 1020, शी पेड 1000, पे उसने कितना किया है, सिर्फ 1000 पे किया है। अब ध्यान से समझो, सुनीता ने पे किया मतलब हमने रिसीव किया होगा, और अगर हमने रिसीव किया है तो हमें पता है जब हम पैसे रिसीव करते हैं तो कैश अकाउंट डेबिट होता है, राइट। ये तो तुम्हें पता ही है, क्यों? क्योंकि कम सीन हो रहा है, बिजनेस में पैसे आ रहे हैं तो कम सीन अकाउंट डेबिट हो जाएगा। आई होप कि अब तक तो रूल्स सारे दिमाग में बैठ गए होंगे और ट्रांजेक्शन्स की एंट्री करना आसान हो गया होगा, ओके। तो कैश हमने रिसीव किया, दैट विल बी डेबिटेड। अब ध्यान से समझो, मैंने कहा था कि जब जहां पैसे रिसीव करते हैं वहीं डिस्काउंट आता है, तो सेम रूल अप्लाई करना है कि जहां पैसे होंगे वहीं ALLOWANCE होगा, तो यहाँ पे भी ALLOWANCE आ जाएगा। तो एंट्री क्या हो जाएगी, ALLOWANCE अकाउंट डेबिट, राइट। तो यहाँ पे अमाउंट जो हो जाएगा वो कितना है कि कैश हमने रिसीव किया 1000 और ALLOWANCE है 20। तो क्रेडिट क्या करोगे, ये क्रेडिट करोगे सुनीता, क्योंकि जो सुनीता थी उसने पेमेंट करके अपना अकाउंट हमारे बिजनेस से खत्म कर दिया, यानी कैंसिल कर दिया, पूरा क्लोज हो गया है। तो जब सुनीता का अकाउंट क्लोज हो गया है तो सुनीता का नाम लिख के 1020 करके उसका अकाउंट क्लोज कर दोगे, राइट। तो इस तरह से एंट्री करनी होती है। आई होप कि आपको समझ में आ गया होगा। इसी के साथ हम नेक्स्ट पे बढ़ते हैं और नेक्स्ट पे है कि a cheque of 800 was issued to Vaishali as a final settlement for due of 810। अब यहाँ पे हमने चेक इशू किया है, लिखा हुआ ना इश्यूड टू वैशाली, यानी हमने किसी को चेक दिया है। अब ध्यान से समझो, पिछले वाले पॉइंट में हमने रिसीव किया था, यहाँ पे हम पेमेंट कर रहे हैं, तो जब हम यहाँ पे पे कर रहे हैं तो तुम्हें पता है क्रेडिट हो जाएगा, पर हम पे कैसे करें, बैंक से, राइट, क्योंकि चेक इशू किया हुआ है। तो यहाँ पे हो जाएगा टू बैंक, और मैंने कहा था जहां कैश या बैंक आएगा वहीं पे डिस्काउंट या ALLOWANCE आएगा। याद करने का मैंने बहुत ही आसान तरीका आपको समझा दिया है, ओके। तो यहाँ पे ALLOWANCE हो गया, और किसको पेमेंट किया, Vaishali. Vaishali is the receiver, और रिसीवर अकाउंट क्रेडिट होता है, राइट। तो यहाँ पे मैं लिख दूंगा वैशाली। तो वैशाली को अकाउंट जो कितना था 810 का, ये पूरा अकाउंट क्लोज कर दिया हम लोगों ने, इसी वजह से वैशाली का नाम पे 810 लिखा है। और बैंक में हमने कितना पे किया, सिर्फ 800, और हमें ALLOWANCE कितना मिला, 10 रुपए का, बहुत ज्यादा मिल गया है, राइट, बट स्टिल हैप्पी, क्योंकि भाई 10 रुपए छूट तो छूट, डिस्काउंट तो डिस्काउंट, ALLOWANCE तो ALLOWANCE होता है, मिला तो सही, ओके। तो ये था हमारा आज का टॉपिक, इसमें मैंने पूरा आपको एग्जाम्पल के साथ आपको डिस्काउंट का एक एक पॉइंट एक्सप्लेन किया कि कैसे एंट्री करनी है, कैसे क्या करना है, और जितने भी मैंने चीजें समझाई उसको अच्छे से नोट कर लेना, उसको अच्छे से सीखना, कैलकुलेशन बहुत समझना जरूरी है, और एंट्री करने के तरीके भी मैंने समझाए हैं, राइट। तो आई होप कि ये वीडियो आपके लिए बहुत ही बेनिफिशियल होगा, और अगर आपको अच्छा लगे, समझ में आया हो तो वीडियो को लाइक जरूर करें, अपने फ्रेंड्स के साथ जरूर शेयर करें, और अगर आप मेरे चैनल पे पहले से ही हैं तो आपके लिए बहुत बहुत थैंक यू, राइट। और अगर चैनल पे पहले से नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, ओके। तो thank you so much to all of you. और इसी तरह से हंसते रहो, मुस्कुराते रहो, आगे बढ़ते रहो और पढ़ते रहो, ठीक है। मिलते हैं हम अपने नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, इसी समय पर इसी वक्त, ठीक है, इसी चैनल पे। Okay, thank you so much to all of you, have a good day.